बच्चों नमस्कार, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है। और एक बड़ी सूचना है उन बच्चों के लिए जो लोग अपने बीपीएससी यानी बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं, सत्तरवीं बीपीएससी परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो सत्तरवीं बीपीएससी की परीक्षा जिसकी निर्धारित तिथि 30 सितंबर यानी इसी महीने की 30 तारीख था, जिसे कुछ अपरिहार्य कारणों से आगे बढ़ा दिया गया है, जिसके लिए एक नोटिफिकेशन आया है जो कि अब आपको स्क्रीन पर देख पा रहा होगा, जिसमें कहा गया एकीकृत सत्तर सत्तरवीं सेवेंटीथ कंबाइंड प्री एग्जामिनेशन से संबंधित सूचना है, और वो ये कि ये तरी जो परीक्षा है जिसकी पूर्व निर्धारित तिथि तीस नौ दो हजार चौबीस थी, अब इसे कुछ अपरिहार्य कुछ कारणों की वजह से इस परीक्षा की प्रारंभिक तिथि की परीक्षा को नवंबर के महीने में सत्रह तारीख के लिए बढ़ा दिया गया है। वैसे शंका और आशंका तो थी कि ये डेट आगे बढ़ेगा, क्योंकि इसको लेकर जो एडवर्टीजमेंट या जो कुछ नोटिफिकेशन या कुछ ऐसा आना था जो अभी तक नहीं आया, जिसको लेकर इस बात को शंका तो थी कि ये परीक्षा आगे बढ़ेगी, लेकिन जब तक आयोग न कह दे, आप सिर्फ अपनी शंका या अपने अनुमान के आधार पर कुछ कहना ठीक नहीं होता, क्योंकि ये उन बच्चों से, उन लाखों बच्चों के जीवन से जुड़ा है जो कि इस परीक्षा की ओर उम्मीद भरी नज़रों से देख रहे हैं। तो अब इस बात को आयोग के द्वारा घोषित कर दिया गया कि 30 तारीख की परीक्षा अभी नहीं होगी, उसको लेकर के जो भी नया नोटिफिकेशन होगा उसे जल्दी से जल्दी जारी कर दिया जाएगा। ये मानकर चलिए कि आज हो गई दो तारीख, अगर आज दो तारीख हो गई तो मानकर चलिएगा कि संभवतः अगले आठ दस दिनों के अंदर, आठ दस दिन का मतलब हो जाता है कि दस ग्यारह तारीख के आसपास अगर आप देखिएगा तो इस एग्ज़ाम को लेकर जो भी एडवर्टीजमेंट वगैरह है वो आपका डिक्लेयर कर दिया जाएगा। एक हफ्ते की और बात है, लेकिन अपनी जो पढ़ाई लिखाई आप कर रहे हैं, जो अपनी आप तैयारी कर रहे हैं, उसे रोकिएगा मत, उसकी स्पीड को धीमा मत करिएगा। किसी तरह से कोई भी आशा, निराशा या चलो अभी तो एग्ज़ाम टल गया, ऐसे किसी भी काम को मत करिएगा। ये मेरी गुजारिश रहेगी। जिस तल्लीनता से, जिस कंटिन्यूएशन के साथ, जिस जैसे कहते नहीं है कंटिन्यूटी के साथ आप इस परीक्षा को पढ़ रहे थे, तैयारी कर रहे थे, वैसे ही करिएगा। अब एक चीज़ थोड़ी बढ़ जाएगी और वो ये बढ़ जाएगी कि वो करंट अफेयर जो अब तक आप लोग संभवतः जून या जुलाई तक का पढ़ रहे थे, अब उसे बढ़ा करके आपको अगस्त और सितंबर यानी अगले दो महीने को भी जोड़ना हो जाएगा। कोई बात नहीं है, वैसे भी करंट अफेयर तो हमेशा पढ़ा ही जाता है और वो हमेशा तैयार रखना भी चाहिए, तो उसके लिए परेशान मत होइएगा। अगले दो महीने और जोड़ लीजिएगा, जो अब तक आपने पढ़ा था करंट अफेयर के लिए उसमें दो महीना और जोड़ लीजिएगा, है ना। तो इसलिए अब आप लोग अपनी तैयारी, एक अच्छा मौका भी है, एक सुनहरा मौका भी है कि अगर तैयारी देर से शुरू की या कुछ बीच में परेशानियां आ गई तो उन परेशानियों और उलझनों, उन दिक्कतों को अब दूर करते हुए हम लोग अपनी तैयारी को और अच्छा कर लेंगे, क्योंकि मिले हुए समय का फ़ायदा उठाना चाहिए। क्योंकि एक अगर गीत याद कर पाऊँ तो मुझे याद आता है, हिंदी सिनेमा का एक गीत है, गुजरा हुआ ज़माना आता नहीं दोबारा, है ना। तो जो ज़माना, जो वक्त गुजर जाता है वो आता नहीं है, ये आ गया है वक्त। इस गाने की इस लाइन को थोड़ा सुधार दिया गया। बीपीएससी ने आपको गुजरा हुआ ज़माना लौटा दिया, जो भी एक आध महीने की गड़बड़ हुई होगी वो ठीक हो जाएगा। अब आप लोग अपनी तैयारी को पूरा करिए। बस ये सूचना, ये जानकारी आपको देनी थी, इसलिए मैं आपके सामने उपस्थित हुआ। फिर से एक बार गुजारिश, फिर से एक बार रिक्वेस्ट कि अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रखिए, कंटिन्यू रखिए, मिले हुए मौके का, मिले हुए समय का फ़ायदा उठाइए और खूब बढ़िया सा एग्ज़ाम दीजिए, क्योंकि इस बार वार खाली नहीं होना चाहिए। इस बार आप किसी भी तरीके से छूटे ना पाए। ठीक, तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों के भविष्य के लिए काम की होगी। तो चैनल लक्ष्य विजय को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मेरी लाइव क्लास होती है सुबह साढ़े दस बजे इंडियन पॉलिटी की, शाम को पाँच बजे इंडियन हिस्ट्री की, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और ज्वाइन करिएगा। अब अच्छा समय मिल गया तो उसका फ़ायदा उठाया जाएगा। तो आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच जाइए और सेशन को भी दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा कि जिसके पास भी जानकारी न पहुंच पाई हो वो अपने आप को तैयार कर ले। तो आप सभी लोगों को एक बार फिर से best of luck, all the best और गुड नाइट। अब एक लक्ष्य सत्रह नवंबर का है। बहुत बहुत शुभकामनाएं, best of luck, good bye.